Hello everyone, welcome to Origin. आज के इस सेशन में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे class 12th English supplementary reader का Chapter 2, जिसका नाम है The Tiger King. तो आज के इस सेशन में हम क्या देखने वाले हैं एक बार हम चेक कर लेते हैं। सो, आज के इस सेशन में हम देखेंगे इस Chapter का एक छोटा सा स्केच, कौन-कौन से कैरेक्टर्स एंड क्या हमें पढ़ना है। Then हम देखेंगे स्टोरी की summary, then NCERT questions, PYQs and long answer questions के कुछ मिक्स्ड क्वेश्चन की हम प्रैक्टिस करेंगे। तो सबसे पहले हम एक छोटा सा स्केच देख लेते हैं। आप इसके ऑथर का नाम जान लीजिए। The Tiger King को लिखा गया है काल्की के द्वारा। इनके ऑथर का नाम क्या है? कल्कि। ओके, सो अब एक छोटी सी स्केच देख लेते हैं हम इस Chapter की कि कौन-कौन से कैरेक्टर्स हम इसमें मिलने वाले हैं। कौन-कौन से कैरेक्टर्स मिलेंगे। सबसे जो मेन कैरेक्टर है जिनके ऊपर ये स्टोरी पूरी बेस्ड है वो है महाराज। ये महाराज है प्रतिबंधपुरम के एंड इनके ऊपर ये स्टोरी है। सेकंड हमारा जो कैरेक्टर है वो है the Diwan and state astrologer. ये तीन हमारे मेन कैरेक्टर्स हैं इस स्टोरी के। तो ये स्टोरी है किस चीज से रिलेटेड? ये स्टोरी जो है वो प्रतिबंधपुरम के महाराज के ऊपर है, जिनका जब जन्म हुआ था तो भविष्यवाणी की गई थी कि इनके मरने के पीछे का रीजन क्या होगा, एक टाइगर होगा। एंड वो इससे बचने के लिए एंड इसको गलत प्रूफ करने के लिए, अपने डेस्टिनी को गलत प्रूफ करने के लिए 99 टाइगर्स मारते हैं, बट 100 टाइगर के साथ क्या होता है ये हमें आज की इस स्टोरी में जानना है। तो प्रतिबंधपुरम के जो महाराज हैं इनकी कहानी जब कोई भी सुनता है तो उसे उनसे मिलने का मन करता है, लेकिन अफसोस यह है कि उनसे कोई अब मिल नहीं सकता क्योंकि ऑलरेडी वो मर चुके हैं। बट उनका असली जो मजा है, असली जो मिस्ट्री है वो उनके डेथ के पीछे है। जो असली मजेदार स्टोरी है वो प्रतिबंधपुरम के महाराज का डेथ क्यों है हुआ इसके पीछे है। तो आज हम वही जानने वाले हैं कि प्रतिबंधपुरम के महाराज को किस लिए आ, मरना पड़ा, किस वजह से उनका डेथ हुआ एंड क्या प्रोसेस से उनका डेथ हुआ। सो अब हम अपनी स्टोरी को स्टार्ट करने वाले हैं। आपका सारा ध्यान अब होना चाहिए वीडियो पे, क्योंकि हम स्टार्ट करने वाले इस स्टोरी की summary. The Tiger King by Kalki. Pratibandhapuram में जब एक प्रिंस का जन्म हुआ तब वहां के स्टेट एस्ट्रोलॉजर ने उनके लिए भविष्यवाणी की। क्या भविष्यवाणी की? कि ये जो बच्चा पैदा हुआ है ये बहुत ही शक्तिशाली होगा, बहुत ही पावरफुल होगा, बहुत सारी लड़ाइयां जीतेगा, बट इसका लास्ट में डेथ हो जाएगा। ये प्रेडिक्शन उन्होंने, जो स्टेट एस्ट्रोलॉजर थे उन्होंने इस प्रिंस के बारे में की। अब चौंकने वाली बात यह थी कि ये जो अभी अभी बच्चा पैदा हुआ है, जो प्रिंस का भी जन्म हुआ है, सिर्फ 10 दिन इन्हें पैदा होने, पैदा हुए हुआ था और ये अच्छे से क्लियरली बात करना शुरू कर चुके थे। एंड जो एस्ट्रोलॉजर्स थे, जो ज्योतिष थे, उनसे ये वाद विवाद करने लगे, उनसे क्वेश्चन पूछने लगे। तो ये एक एस्ट्रोलॉजर को कहते हैं, जो स्टेट एस्ट्रोलॉजर है, उनसे ये कहते हैं कि जो भी जन्म लेता है उसका मरना तय है, तो इस बारे में आप कोई भविष्यवाणी नहीं कर रहे, आप एक नॉर्मल फैक्ट बता रहे हैं। अब उसका कहना यह है कि जो प्रिंस है वो उनसे यह पूछता है कि आप बस मुझे मेरे मरने के पीछे का रीजन बता दीजिए। तो जो स्टेट एस्ट्रोलॉजर है वो उनसे कहता है कि क्योंकि वो बुल आर में पैदा हुए हैं तो उनके मरने के पीछे जो रीजन होगा वो एक शेर होगा। इस पे जो वो बच्चा है वो बिल्कुल भी नहीं डरता, बट इसके बजाय वो क्या कहता है कि टाइगर्स को मुझसे डर के रहना पड़ेगा। अब वो प्रिंस धीरे धीरे बड़ा होने लगा, काफी टॉल हो चुका, काफी पावरफुल हो चुका, एंड उसे फिर ये बात ध्यान आई कि मेरे मरने के पीछे का रीजन क्या होगा, एक टाइगर होगा। अब वो टाइगर हंटिंग का काम शुरू कर दिए। टाइगर हंटिंग का काम उन्होंने शुरू किया, उन्होंने अपने सबसे पहला टाइगर मारा जब वो हंट पे गए थे, एंड इस तरीके से वो कंटिन्यूअसली टाइगर्स की हंटिंग स्टार्ट कर दिए। अपने राज्य में उन्होंने टाइगर मारने पर बैन लगा दिया, एंड अगर कोई भी डेयर करता कि टाइगर को मारने का तो उसकी सारी जायदाद, जितनी भी प्रॉपर्टी है, जो भी उसकी संपत्ति, वो सब जब्त कर ली जाती। अब ये सब चीजों के बीच जो Tiger King है उनके पीछे कई सारी कठिनाइयां कठिनाइयां आई। एंड जब वो टाइगर्स को मारना स्टार्ट किए तो वो फिर से स्टेट एस्ट्रोलॉजर के पास गए। जब उन्होंने अपना पहला टाइगर मारा तो वो राज्य के ज्योतिषी के पास गए, एस्ट्रोलॉजर के पास गए, और उनसे उन्होंने कहा कि मैंने टाइगर मार दिया, देख लीजिए मुझे कुछ नहीं हुआ। तो उनका कहना है कि आप 99 टाइगर्स मारोगे, बट जो सौवा शेर होगा, जो सौवा टाइगर होगा, वो आपके मृत्यु के पीछे का कारण बनेगा। और अगर आपने 100 टाइगर सक्सेसफुली मार लिए तो मैं अपना जो बाल है वो कटवा लूंगा, एंड जो ज्योतिष का जो कार्य है और जो एस्ट्रोलॉजर का जो काम है वो छोड़ के अपने एस्ट्रोलॉजी की सारी बुक्स जला के मैं इंश्योरेंस एजेंट बन जाऊंगा। ये उसका कहना था। अब जो राजा है वो काफी अलग तरीके से पला बड़ा था। ये एक यूनिक बात मैं आपको इन राजा का बताता हूं कि ये जो प्रतिबंधपुरम के जो महाराज थे, इनका पालन पोषण अजीब तरीके से हुआ था। जो बाकी प्रिंस उस टाइम के थे वो नॉर्मल उनका बढ़ाया जाता था उनको, बट ये जो राजा है उसे English गाय का दूध पिलाया गया, English टीचर्स के द्वारा उन्हें पढ़ाया गया, English लोगों के बीच उन्हें रखा गया, एंड English की वो फिल्म्स देखते थे। ये इन राजा की खासियत थी। अब हुआ ये कि ये टाइगर मारने के प्रोसेस में बहुत सारी कठिनाइयां इनके साथ आई, एंड क्या क्या कठिनाइयां आई वो अब हम जानने वाले हैं। सबसे पहली कठिनाइयां इनके इनके सामने जो आई वो ये थी कि जब ये टाइगर्स को मार रहे थे तो इनके राज्य में एक ब्रिटिश का जो आदमी है वो आया, ब्रिटिश का एक ऑफिसर आया, एंड उसको भी इच्छा हुई कि उसे भी टाइगर हंटिंग करनी है, बट महाराज ने तो मना कर रखा था टाइगर हंट करने से। तो अब होता यह है कि जो ब्रिटिशर है वो कहता है कि आप टाइगर हंट करवा लो मेरे से, मतलब मुझे इसका परमिशन दे दो, वरना आपसे मैं आपका राज्य छीन लूंगा। तो अब टाइगर टाइगर के चक्कर में महाराज का पूरा का पूरा राज्य ही दाव पे लग गया। तो इसके लिए उन्होंने एक तरकीब सोची।
जो ब्रिटिश ऑफिसर आया था उसकी वाइफ को उन्होंने 50 डायमंड के रिंग भेजे और उन्हों, उनका सोचना यह था कि इनमें से कोई एक उनकी वाइफ जो पसंद आएगी वो रख लेगी एंड उन्हें उनका राज्य वापस मिल जाएगा। होता यह है कि जब 50 डायमंड रिंग वो अंग्रेज ऑफिसर की वाइफ को भेजते हैं तो उनकी वाइफ क्या समझती है, पचासों डायमंड रिंग मेरे लिए भेजा गया और वो सबको रख लेती है एंड जो ब्रिटिश ऑफिसर है वो ये जिद को छोड़ देते हैं। अब महाराज इससे ज्यादा दुखी नहीं होते, उनका कहना यह था कि ठीक है कुछ लाखों का खर्च हो गया, बट इसके पीछे जो इसकी वजह से जो आ, क्या कहते हैं मेरा राज्य है वो तो बच गया, साथ ही साथ टाइगर यहाँ पे नहीं मारा गया, मैं कंटिन्यूअसली टाइगर मार सकता हूं। अब जो राजा है वो राजा जो है वो लगातार टाइगर मारने लगे। 70 के अराउंड टाइगर्स उन्होंने मारे थे, तब उनके राज्य में जो टाइगर की पॉपुलेशन है वो खत्म हो गई, एक्सटिंक्ट हो गई। तो उन्होंने दीवान को बुलाया, जो उनके जो दीवान थे उन, उन्होंने उनको बुलावा भेजा और दीवान को उन्होंने बुलवाया और उनसे उन्होंने कहा कि ऐसे राज्य की प्रिंसेस को ढूंढो जहां की टाइगर की आबादी सबसे ज्यादा है। दीवान ने वैसे राज्य की प्रिंसेस को ढूंढा, राजा ने उनसे शादी भी कर ली। अब वो उस राज्य के भी टाइगर्स को मारने लगे। अब होता यह है कि 99 टाइगर्स वो मार लेते हैं और उनके जो फादर इन लॉ का राज्य है वहां के भी टाइगर्स की क्या हो जाती है, संख्या जो है वो खत्म हो जाती है। अब एक टाइगर बचा है जंगल में और लेकिन उन्हें पता चल जाता है कि वो एक टाइगर बचा है वहां, तो वो उन्हें ढूंढने निकलते हैं उस टाइगर को, बट वो टाइगर अपने आप को छुपा के रखता है। इस चीज से उन्हें बहुत गुस्सा आ गया कि टाइगर मेरे सामने आ नहीं रहा है और उन्होंने गुस्से में अपने जो राज्य है वहां का लैंड टैक्स डबल कर दिया। दीवान ने उन्हें समझाया भी कि ये बहुत ही गलत निर्णय है, तो इस पे उन्होंने दीवान से कहा कि ऐसा मत समझाओ, मैं तुम्हारी नौकरी खा जाऊंगा, अगर मैं तुम्हें नौकरी से निकाल दूंगा अगर तुमने मेरे लिए टाइगर ढूंढ के नहीं लाया। अपनी नौकरी बचाने के लिए जो दीवान है वो ये डिसाइड करता है कि मद्रास के पार्क से जो उसने अपने लिए एक पुराना टाइगर लेके आया है वो उसे जंगल में छोड़ देगा, सो उसकी नौकरी तो बच जाएगी और Tiger King का भी वो जो है वो पूरा हो जाएगा ख्वाहिश। तो वो क्या करता है, अपनी गाड़ी के पीछे की सीट में टाइगर को डालता है। टाइगर बहुत रेजिस्ट करता है, बहुत इधर उधर छटपटाता है, बट फाइनली थक हार के वो टाइगर को अंदर डाल देता है एंड उसी हालत में उसे वो जंगल में जाके छोड़ के आ जाता है अपनी वाइफ के साथ। नेक्स्ट डे टाइगर, जो Tiger King है, जो महाराज है प्रतिबंधपुरम के, उन्हें पता चलता है कि जंगल में एक शेर दिखा है। अब बहुत खुश हो जाते हैं वो, अपने बाकी दो तीन हंटर्स के साथ वो जंगल में जाते हैं एंड वहां जाके वो सौवे टाइगर को मार देते हैं, गोली से शूट कर देते हैं, वो टाइगर गिर जाता है और महाराज बहुत ही खुश हो जाते हैं कि मैंने सौवा टाइगर मार दिया। और जो बाकी हंटर्स थे उन्हें वो क्या कह देते हैं, ऑर्डर दे देते हैं कि अब तुम जाओ और उस टाइगर को उठा के ले आओ। और इस तरीके से महाराज का जो है सौवा टाइगर मारने की इच्छा भी पूरी हो जाती है।
लेकिन यहाँ पे हमारी कहानी खत्म नहीं हुई, यहाँ पे हमारी असली कहानी शुरू होती है। होता क्या है, जब महाराज वहाँ से चले जाते हैं और ये जो हंटर्स है वो शेर के पास जाते हैं तो वो ये देखते हैं कि जो शेर है वो बहुत बूढ़ा था, बहुत कमजोर था और वो गोली की आवाज और वो गोली उसे छू के निकली, सिर्फ इसी वजह से वो बेहोश हो गया, वो मरा नहीं था। लेकिन इन हंटर्स को अपनी जॉब की परवाह थी, उन्हें ये हिम्मत नहीं हुई कि वो राजा को जाके बताए कि आपका जो सवा टाइगर था वो मरा नहीं है। उनमें से एक हंटर ने खुद से उस टाइगर को मार दिया। लेकिन राजा को यहाँ क्या लग रहा है कि मैंने सौ टाइगर मारे हैं। उस शेर को बरी किया गया, उसका एक टॉम बनाया गया। बट अब होता यह है कि राजा तो ये सोच रहा है कि मैंने सौ टाइगर्स मार दिए, अब वो अब वो उसे लग रहा है कि अब मैं अमर हो चुका हूं, अब मैं इमॉर्टल हो चुका हूं। बट डेस्टिनी है, जो लिखा है वो होना तय है। एक बार की बात है, राजा का जब बेटा हुआ तो राजा ने उसे अपने बेटे को वादा किया था कि उसके बर्थडे पे वो उसे कुछ ना कुछ गिफ्ट करेंगे। अब राजा जब मार्केट में गए कुछ गिफ्ट लेने, उन्हें कुछ सूझा नहीं कि वो क्या गिफ्ट करे। बट वो जब देखे तो सामने एक खिलौने का लकड़ी से बना हुआ एक शेर था और टाइगर था, वो उन्हें बहुत पसंद आया और वो उसे अपने बच्चे के लिए एज अ गिफ्ट लिया है। बट वो जो टाइगर लकड़ी का बनाया गया था वो एक अनस्किल्ड आर्टिस्ट के द्वारा बनाया गया था, मींस एक ऐसे कारीगर के द्वारा बनाया गया था जिसमें उतनी टैलेंट नहीं थी और वो उतना ध्यान से बनाया नहीं। तो लकड़ी के कुछ छिलके साइड में छूटे हुए थे। तो राजा जब अपने बेटे के साथ उस उस टाइगर से खेल रहे थे तो उस लकड़ी का एक छिलका उनके उंगली में घुस गया। अब उसे उन्होंने ध्यान नहीं दिया और इग्नोर करके निकाल के उसे फेंक दिया। नेक्स्ट डे वो जो है वो घाव में कन्वर्ट हो गया एंड एक हफ्ते बाद वो जो उनका पूरा हाथ है वो खराब हो गया। बहुत ही बड़े बड़े सर्जन ने उनके आर्म की सर्जरी की, लेकिन एट the end वो उन्हें नहीं बचा पाए और इस तरीके से प्रतिबंधपुरम के महाराज की जो है वो मृत्यु हो गई और यहाँ पे हमारा स्टोरी है जो वो खत्म हो जाता है। तो एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी मिस्टीरियस स्टोरी थी बाई कल्कि, जिसका नाम था The Tiger King. एंड अब हम इस स्टोरी के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं। मुझे ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि इस स्टोरी से रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट होगा, बट अगर कुछ डाउट आपके माइंड में है तो आप कमेंट करिए, आपको तुरंत रिप्लाई उसका मिल जाएगा। क्लियर? अब हम कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं, देन बहुत अच्छे तरीके से हमारा ये Chapter कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन प्रैक्टिस कराने से पहले ये मैं आपको बता दूँ कि इस Chapter के क्वेश्चंस कंटिन्यूअसली एग्जाम्स में देखे गए हैं, तो आपको क्या है ध्यान से सारे क्वेश्चंस देखने हैं एंड इस Chapter को अच्छे से एक बार अपने बुक से रीड भी कर लेना है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, Which problem did the Maharaj face when he killed 70 tigers? How did he solve it? तो मैंने आपको बताया जब महाराज ने 70 टाइगर्स किल कर लिए थे तब उन्हें एक प्रॉब्लम आई। क्या प्रॉब्लम आई? उनके डिस्ट्रिक्ट, उनके राज्य की जो टाइगर्स की पॉपुलेशन थी वो क्या हो गई, एक्सटिंक्ट हो गई, मींस खत्म हो गई एंड अब उन्हें वहाँ और मारने के लिए टाइगर नहीं मिला। अब उसको उन्होंने सॉल्व कैसे किया? सॉल्व उन्होंने कैसे किया? हाईएस्ट टाइगर पॉपुलेशन हो जिस राज्य का, हाईएस्ट टाइगर पॉपुलेशन वाले राज्य की प्रिंसेस से उन्होंने क्या कर लिया, शादी कर लिया। ओके, हाईएस्ट टाइगर पॉपुलेशन जिस राज्य का था, जिस किंगडम का था, वहाँ की प्रिंसेस से उन्होंने शादी कर लिया एंड इस तरीके से ये प्रॉब्लम उन्होंने सॉल्व कर लिया। Okay, our next question is, What made the chief astrologer place his finger on his nose? अब यहाँ पे पूछा गया है, ये जब आप बुक पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये चीज कब हुई। जब राजा नए नए पैदा हुए थे एंड उन्हें चीफ एस्ट्रोलॉजर के पास ले जाया गया तो वो ये देखते हैं कि एक 10 दिन का बच्चा इतना क्लियरली बात कर रहा है, इतने फैक्चुअल, इतने प्रैक्टिकली हमसे सवाल जवाब कर रहा है। एंड जब ये चीज वो देखते हैं तब वो अपने नोज पे फिंगर्स रख लेते हैं। क्लियर? सो ये आपको यहाँ पे पता चल जाएगा जब आप टेक्स्ट बुक रीड करेंगे। Our next question is what led the Maharaj to start out on tiger hunt. अब देखिए ये क्वेश्चन, ये स्टोरी का स्टार्ट ही यहीं से हुआ है। महाराज ने टाइगर का हंटिंग करना क्यों स्टार्ट किया, टाइगर का शिकार करना क्यों शुरू किया? इसलिए शुरू किया क्योंकि जो चीफ एस्ट्रोलॉजर है उन्होंने उन्हें बताया था कि उनके मृत्यु के पीछे का जो कारण है वो उनके द्वारा मारा गया सौवा टाइगर होगा। क्लियर? इसलिए उन्होंने क्या किया, टाइगर का हंट स्टार्ट किया अपने डेस्टिनी को झूठा साबित करने के लिए, अपने आप को अमर बनाने के लिए। Clear? Next question, when was the tiger king in danger of losing his throne? मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क। ओके, इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स पे चाहिए। Next question is why did the Maharaj order the Diwan to double the land tax? अब महाराज ने दीवान को लैंड टैक्स डबल करने का ऑर्डर क्यों दिया? क्योंकि महाराज को क्या लगता था, महाराज क्या थे, गुस्सा हो गए थे एंड गुस्से में उन्होंने अपना गुस्सा निकालने के लिए जो राज्य का लैंड टैक्स है वो डबल करने का ऑर्डर दे दिया। क्लियर? ये होगा इसका answer. Next question is how did the tiger king meet his end, what is ironically ironical about his fate? अब यहां पे क्या पूछा गया है कि किस तरीके से Tiger King जो है वो आ, अपने एंड के तरफ जाते हैं एंड किस तरीके से आयरनी है उनके फेट के साथ। आयरनी मींस दो चीजों का जस्ट अपोजिट होना। हाइपोक्रेसी आप जानते होंगे, सेम उसी तरीके का टर्म है आयरनी, तो अपोजिट होना आयरनी का मतलब होता है। तो अब यहां पे यह पूछा है कि किस तरीके से Tiger King का एंड हुआ, किस तरीके से एंड हुआ। उन्होंने 99 टाइगर मारे, बट जो 100 टाइगर था वो सिर्फ घायल हो गया था एंड उन्हें क्या लगा कि उन्होंने 100 टाइगर मार लिए हैं, बट जो 100 टाइगर था वो क्या था, एक लकड़ी का टॉय था जिसकी वजह से उनका डेथ हुआ। तो यही चीज हमें एक्सप्लेन कर देनी है, इसका प्रॉपर आंसर यही होगा। Okay, so now our next question, that was it. So इतने ही क्वेश्चन है हमारे आज के लिए, बट ये जितने क्वेश्चन है इसमें हमने अच्छे से सब कुछ कवर किया है एंड एक बार आप अपना टेक्स्ट बुक रीड कर लेंगे तो ये Chapter आपका बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा। अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।